कि चली कल हम लोग कहां तक कुश्चन किये थे यहां देखें नजरा यह वाला पार्ट हो चुका था निश्ची समय वाला ठीक है निश्ची समय के बाद थोड़ा सा जानकारी हम ले लेते हैं कि सीज का देखना चली को देखिया भी तो अच्छी नंबर है कर दो यहां से क्विशल देखना है कि एक सही घरी में 8 बजे सही घरी 8 बजे दर साती है घरी का घंटा के स्वीध भर 2 बजे तक कितनी डिगरी का कुंझ मनाती एग चले वाल भावव किजह हैं बहुत बनिया चले कोश्चन को देखी है सब्सक्राइब को समज் favored बहुत अराम से एक सही घरी आठ वजे दरसाती है थोड़ा सा गुमा दिया कुश्चन कुछ नहीं किया और कुछ नहीं बस आपको समझ जाना है और कुछ नहीं करना है कुलॉग का कुश्चन एक सही घरी में आठ वजे दरसाती है तो आठ का मतलब है कि यहां पर काटा यहां पर मिनत का सुई को हम नहीं लिखेंगे ठीक है मिनट का सुई नहीं लिखेंगे, आठ बजे, ये नौ है, तो ये आठ है, तो आठ बजे मतलब ये काटा यहां रहेगा, ठीक है, बास समझना, दो फर बाद, दो बजे तक, कितने डिगरी का कोन बनाएगा, जैसे ही दो फर दो बजे का बात किया, तो ये काटा जो है, यही का तीस होगा, ये भी तीस होगा, ये भी तीस होगा, और ये भी क्या होगा, तीस होगा, मिलाईएगा टोटल 180 डिगरी, हाला कि आप जानते हैं, जब सीधा है, जब ये आपको बता ही रहा है, कि यहां पर ये पार्ट क्या दिखा रहा है, सीधा दिखा दिखा दे रहा है, सी इतना वजे बोला है आठ बजे और दो बजे एक स्वासी डिग्री ठीक है कि लिए हुआ एक स्वासी डिग्री स्वासी अप्शन में नहीं हचूट गया मिस्प्रिंट हो गया होगा वहाँ पर ठीक है चला अगला कुशन देखो जला से यहां पर एक घरी चार बजे का समय तर रहे हुआ से यहां पर है का सीक्द थो झूडियों उसी में सुलオ रहते हैं कि सब्सक्राइबu हो जाएगा 4 बजे करूंने के बाया समय होगा खंटा का सब्सक्राइब बात कर रहा है आवर क्यों कर रहे है और कर सुखित आफ मैं पकर रहे हैं आवर कर रहे हां‌टने काटा यहाँ पे आ जाए अगर यहाँ बजे का समय होता है यह शे बजे का समय होता है और यह साथ बजे का समय होता है इसका मतलब यह साथ वज़े का समय सो करेगी किलियर हुआ की नहीं कोई दिकत बहुत अच्छा किसी वह दिकत बतना जरूर अगला कोस्टन कह रहा है अगला कोस्टन जानने से पहले क्योंकि अब यहां पर आ गया निश्ची समय के साथ में मीनट का विचलन ठीक है यह हो गया आपका टाइब टू में टाइब टू कहने का मतलब निश्चीत समय के साथ निश्चीत समय के साथ मीनट का विचलन मीनट का विचलन मतलब मुवमेंट ठीक है सबसे पहली बात इसके लिए आप एक फर्मूला है क्या है भाई हमारा ट्रिक ट्रिक क्या दे रहे है ज्यानदेना ट्रिक रहेगा 30 गुनअ एच माइनस 11 वर्टे 2 गुनआ मीनट याद रखेगा यह आपका क्या है ट्रिक है किस के लिए निश्ची समय के साथ मीनट का विचलन के लिए पहले बारा फिर से समझाए सर प्लीज निश्चित समय जानने के लिए थोरा से हम आपको बैक थोर ले जा रहेंगे हल का सा बैक जाना होगा कहां बैक जाना होगा भी दिखाते हैं कि निश्चित समय के साथ मीनट का विचलन मतलब जिसमें क्या रहता है साथ बच खर तीस मिनट है ना जैसे क्या रहता है इसमें शाथ बच निश्यों- evaluate में कितने मारा है को इस पर सपरकार हम लोग यहां से चलते हैं इसको समझते हैं पहले बता दिए पिछला कुछन सारा किलियर है आप लोगों का नॉर्मल वालत आप बना लेंगे इंग्लिस में बताइए सर पक्का इधा इंग्लिस में चलेगा कर दो कर दो कि देख दो तीन चार को वन टू थी बोलेंगा और क्या बोल सकते इंग्लिस में बसमझ में आएक नहीं है आगे बहुत थोड़ा सा पहला हमको क्लियर कर दो उसमें कोई किसी और को प्राबलम नहीं है जली जहिंद राम राम स्था जय ध्यान देना यहां पे निश्ची समय के साथ मिनट का विचलन में क्या होता है न इस परकार का होता है फिर से आपको थोड़ा समय कर दें कि दो अंकों के बीच का माप कितना होता है तीन काटा होता है अब पहले इसका थोड़ा से एक चीज़ समझ लिए इनिसी समय के साथ मिनट का विचलन जब पूछे तो सबसे सौट में हम इस पर लेके चलेंगे हाला कि बताएंगे पहले आद को 30 गुना यह मैनस 11 बटे दो गुना मिनट बस यहां पर आपको देखना यह फर्मूला का यूज करें और ज्यादा कुछ करना ही नहीं है अलाम से बनने वाला यहां देखना जड़ा अभी यहां से कुर्श्चन में थोड़ा से पहले चीज़ा और पढ़ लीजिए क्या है सुईयों का मार्ग व्रिताकार होता है बाबू सुईयों का मार्ग मतलब ऐस यहां यहां पर समझना है बेसिक के लिए कि सकेंड की सुई जो है वो क्या होता है och याद रखना सिन गाता सुईय परती मिनट कितना मुमेंट करता है आधा मतलब घंटा का सुई जब घड़ी पर ऐसे राता है ध्यान देना ज़रा साइब को घंटा का सुई जब यहां से यहां आता है यहां से यहां आता है करता है यहां याद रखने के लिए और कोई दिक्कत नहीं है अब देखो यह तीन बात रखना को घड़ी का आता है डिगड़ी वाला दरपन वाला अलफाबेट वाला मिसलेनेस कुछ और रहता है फूर भी हम आगे बात करते हैं जैसे कोस्चन का साथ बचकर तीस मिनट हो रह हूए ठीक है तो तुएयों के बीच कितने डिघ्री का कोण मनेगा सतात UPी समें ध्यान देना 730 में आपको मालू में क्या करना है 30 गुना क्या करना है H, tetan, –1,2 घुना क्या करना है तो मिनिट करना है यह आपका थिरिक है यहां पर उठाख कहाँ डिए चले जाए अराम ससक्षजोंन स्वाल्ब 30 गुना, H, मतलब क्या आवर कितना है? 7-11,2 तो अगुना मिनट कितना दिया है 30 इसको काट देंगे साथ तिया किस कितना दूसर तस माइनस ये दो इसको काटे कितना पंदरा पंदरा गुना 11 165 कितना हो जाएगा हमारे पास में 45 डिग्री बस आपका एंसर खतम एक दम आपका एंसर तूरत खतम हो जाता है आप अराम से बना सकते हैं अगर माल लो अगला कोश्चन हम लेकर चलते हैं नौ बचकर 22 मिनट तो आप करना क्या है यहां पर 30 गुना एच याद है ना 30 गुना एच माइनस 11 बट्टे दो गुना क्या करना है मिनट करना बस इसको उठा ल पतलब 270 अब माइनस कितना एगर गना कितना 121 तो 270 में से 111 को घटा देजिए 270 में से 121 को आप क्या करेंगे घटा देंगे यहां आया 9 और यह कितना बज़ गया च्छे च्छे में दो चला गया कितना और चार अब देखो इतना देखे 149 डिग्री एंसर लगा देंगे बस पर लेके चलते हैं तो बड़ी नॉर्मली आप बना सकते हैं चलिए आगे चलते हैं अगले कुस्च्छन पर यदी किछी घरी में 1220 हो रहा है इसको भी समझ लोगा 1220 में है 30 गुना एच नहीं करते हैं याद रखने क्या करेंगे 112 अगुना मिनट करेंगे बस इतना ही काम आक कर रही यही एंसर हो जाएगा आप तीस गुणा अज कहीं नुकिये याद रखना नोट में हम यहा लिद्ध देते हैं नोट में कि रिचे itself कि योज़े वाले कुस्चन में 12 बज़े वाले कुस्चन में मारा बज़ वाले कॉस्चन में कि इस गुना एच नहीं करते हैं और अगर मान लीजा आपको मन करेंगे तो और प्र 360 लिए ने आप करेंगे सर ऐसा कर भी इस पर भी बता दिए तो चलो उस पर इस पर एक बड़े आ जाओ यहां जो बारब 20 करना है हम को 12 देखो लो कितना आराम से बनेगा 12 कि 12 को Its 12 का मतलब है के एक काटब तो मेरा यहां पर रहेगा चार पर जब 12 बीस बोला तरह एक काटा मेरा यहां कहीं पर रहने वाला है बसना मेरे कि नहीं अब देखो जरा यहां से यहां का 300 यहां का गया था तो भाया घंटा का सुई एक मिनिट में आधा दिग्री जाता है इसलिए इसलिए 20 मिनट में कितना कितना रिजाए काई इस में घंटा की सुई घंटा की सुई तो यह 10 अगर गया है तो रेस्ट हमारे पास कितना बच गया कि टोटल 30 होता है न तो रेस्ट बच गया 20 अब इसको आप ऐसे जोर दीजेगा यह 110 डिग्री हो जाएगा बेसिक से संपुन पड़ी कम आप कितना होता है और यह डारेक्ट मिडल में पहुंज आता है इसलिए या तो आप 306 माइनस करेंगे या नहीं तो आप 306 को हटा दीजिए बासमिज में आगी नहीं कोई दिकत आराम से बना सकते हैं कोई भी अगर निश्ची समय के साथ मिनट का विचलन रहेगा तो खतरनाक रूप से बना सकते हैं कोई दिकत होने वाला नहीं किलियर है बासमिज में आए कि नहीं तो आइसा कोई भी आएगा तो आप बना दीजिएगा चली इसको अराम से देख लिजिए और इस प्रकाव है को कभी छोड़ना नहीं है ठीक है अगरा कोश्चन साथ बचकर 20 मिनट हो रहे हूं तो घंटे मिनट के सुई के बीच कितने रिगरी का कौन बनेगा साथ बीस जब बोल दिया तो फिर वही है तीस गुना एच माइनस 11 बट्टे दू अगुना क्या तो मिनट किलियर है इतना बात तो अब क्या करेंगे तीस गुना एच कितना है साथ माइनस कितना 11 बट्टे दू अगुना मिनट कितना है बीस साथ एक इस दूसों तस और माइनस क्या कर रहे हैं या दस दस से कितना हो गया 110 घाटा देजिए आद कितना बचे को बाभू सौ डिगरी एंसर खतम कि उरा दिये के नहीं उरा दिये किसी को दिक्कत है बताओ नेक्स्ट कोस्चन भार्टिकल मिरर तो सबसे पहले हमको इतना तक बताओ कि निश्चित समय के साथ अगर कोई पूछ दिया तो वह आप बना लेंगे अब चलो एक थोड़ा सा बेसिक भी लेके चलते हैं इस साथ सब्सक्राइब कर को पे रहेगा एक नारी के यहां पे रहेगा बीच में कहीं पिस परकार से बनाना है है। इस तो आपको मालूम है सबस facing अब स्लोब है आपको मालूम है कि ये वाला पांट कितना है تم कole da तो आप यहां पर कितना हो गया पंदरा डिग्री बासम देखने अब इस दोनों को जोर देंगे तो यह हो जाए कितना 45 डिग्री तो अगर कोई भी कुश्चन होगा तो बना लेंगे कि बेसिक से भी समझ में आया कि नहीं आया कि पीडिया भी अप्लोड हो गया होगा कि विश्चन संख्या कोई भी संख्या में रहे या काट के पॉइंट में जाएगा और क्या जाएगा मैं तो आप लोग अच्छा ही ना कि फिगर तात तीस फिगर गलत है कि यहां संपून घाडिये लेकर आ जाया कि जब हाथ से बनाएंगे तो थोरा से इधा उदर जाएगा लेकिन एजुम करके लेकर चलना ठीक है चलिए और या इभेन से कोई मतलब नहीं है पॉइंट में चला जाएगा अगर और में रहेगा तो पॉइंट में जाएगा पॉइंट फाइप में आएगा और क्या आएगा ठीक है कोई दिक्कत किसी को यहां तक किलियर है तो बोलो हाँ सर जी सर किलियर हो गया सर पूरा जहर चुका है सर कोई दिक्कत इसमें यह सर यह सर यह सर जी पूरा जहर है कि नहीं को लाक का निश्ची समय और निश्ची समय के साथ में विचलन वाला चीज नॉर्मली हो गया अधिके साउंड आ रहा ना ठीके साउंड तो आ रहा जी नॉल्मल याप बना सकते हैं मजा आ गया उससे भी खतरनाक यूद्ध तीन-चार बात होता ने समझने के विए इससे भी खतरनाक बात चलते हैं कहां चलेंगे सुनना शर्ट पर्टिकल मेर्व मेरर में कितना प्रकार होगा दूपरकार का यहां पर तो यहां प्रकुष फ्रकार को फिर्टिकल मिरर का कोस्टन पहले जो है वह अक्सर दिवार घड़ी वाला कोश्चन में आएगा ठीक है दिवार घड़ी दिवार पे घड़ी ऐसे लगा हुआ है तो दरपर में क्या दिखाई देगा या इस परकार से कोश्चन आएगा ठीक है तो आप याद रखेगा भर्टिकल मिरर में जो 36 तल के साथ आप एक 90 ड वस्तू का बाया भाग दरपर में दाई तरफ दिखता है तो आप जैसे घड़ी देख रहे हैं यहां पहना यह कितना बज़ाए तीन तो यहां यह कैसे पर टेगा तो यह नो बज़े का समय सो कड़ेगा देख रहे हैं वास्तिविक समय कितना दे रहा है तीन का और जब दर टीकल मीडर यहां पर ठूट ठीक है इंग्लिस दिखाई देता है कि नहीं रहा है यह भी देखना है कि दिखाई देताय एक फॉर TV दिकतर घुर्मिन समय समय वाला में रटिकर ना करते ना है ना मेरा बात समझ दो जो मन करें देखर होता कैना वाबू इक वह साइकिल होता है ठीक है बच्चा में इंगहों साइकिल सीखते हैं चलाने के लिए बात तमय ना सब्सक्राइब को बनाने के लिए हम बेस्टाइम का यूज करते हैं कि इतना बारह बज़े का उसी को 1170 लिखक रहे हैं बेस टाइमिग को हना बेसर टाइमिक हम लोग यूज़ करेंगे र Ar sewer characteristics message को बनाने बेस टाइमिंग क्या लेंगे ध्यान देना 12 बजे का लेंगे 12 बजे को ही हम लोग क्या लिखते हैं 11-60 लिख सकते हैं ठीक है और अगर एंसर मेरा निगेटीव और सुन्मे में आ जाए तो उसका बेस टाइमिंग को हम 24 बजे में से यूज करते हैं 24 का आज़ा इसको दूसरे दिवार घरी में मिनट के सुई बारा पर तहां घंटे के सुई 5 पर दिखाई दे रहे इसे नौर्मली घंटा दीजिए अधर भारी है घंशर आपका यहां से के लियर है दीमाग ज़्यादा नहीं लगाना है कि मेरा क्लास अंविल मिलि आ रहा है कुछ कुमार बहुत पर्यां गर्दा मचा दिया आ जल्दी बता कहां नहीं समन्ञें आ रहा है राज हो जूट बूले शु को बिद्यान चखीर कुछ है जो लिखा ना कुछ ना कुछ लिखाए तो नहीं है आप पता दो पहां पर नहीं समय है आप बोलीए ने रहा हम साथ विद्धाय नास किरिया लगा दिये है जूट बोला तो होता है एक्दौ आदमी अपना नाम बोलवाने के लिए करता है नहीं से समझ में आ रहा है कि जिनको जिनको समझ में आगे लिग दो भीया किलियर है ताकि अगोरी तांत्री को पता चलना चाहिए भीया तो क्या दिकत हुआ है कि अजूट बोले साथ भी देनास कि गल्फेंड का कसम है बॉइफेंड का कसम है कंडिशन अपलाए तो आप किलियर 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 मजा आ गया है कि या बात पूरे जहर चल रहा है कि बस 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 अजिन को एक आदमी थे जिनको समझें रहा तो बाबुट थ्यान से देखना अपना मोबाइल अगल-बघल में हो तो साइलेंट कर देना अगर अगर किसी को भी थाए हुए है बगल में और कहीं पर जाके घाट वा टेनाइटी गंगा जी किनारे उनारे ना र क्योंकि जादा लिखाने से कोई फड़क नहीं परता हम कुछ लिखाई नहीं हम दो बात खाली बोले हैं आपको कि वर्टिकल मिरर में बेस टाइमिंग 12 बजे का रखना है और अगर घटाने पर हमको निगेटिव में आता है तो बेस टाइमिंग 24 बजे का रखना है आप क्या बढ़ है दोनों ठीक है या तो बारा बजे लिखो चाहिए गारा साथ लिखो जैसे अगले कुस्चन में देखिए कि लिखा यदि किसी घरी को लंबत दर्पन के सामने रखा गया हो और दर्पन में दो बजने का समय दिख रहा है अब दो बजने आप इसका मतलब क्या करें बहुत बनिया बहुत अच्छा है कि घिशते चलो एंसर को फटा फट मजा रहा है ना बस किसी भी चैप्टर का सुर्वाती कॉंसेप्ट थो रामधीरे लेके चलेंगे बाभू उसके बाद तो उड़ा देना है बात ही नहीं करना है चाहता अचल गया डिया व्याट हो चुका होगा आप चेक कर ले कि ये ये कि जिस टेंग तो ये तो निदो पांच-पचास तुम क्या बोल रहा है अगर पांच-पचास को मिरर की बात कर रहे है या आप डिगड़ी की बात कर रहे है ना यह एक तुछ फोड़ी है भी या इसको किलियर कर दो फिर बोलेगा पांच पचास पहले सुन निजे पांच पचास को कहड़ा करने तो यहां पर क्या करेंगे पचास आपना माथ तखिए एकारणा पचिस कर देए फटास से работать कर लिए भाई तो 275 हो गया 200 कितना हो गया 75 हो गया अब 275 में से 150 घटा दीजिए तब 50 इधर चला गया अब 50 100 मतलब कितना होगा 125 डिग्री अब 125 डिग्री अब लिखेंगे ठीक है अगर आप्सन में यह ना रहा तो तो 360 में से फिर क्या करेंगे 125 को घटा दीजिए जो अप्सन में रहेगा लगा दीजिएगा 360 माइनस कितना कर देंगे 125 तो 235 हो जाएगा या तो 125 डिग्री या 255 डिग्री यहां पर किलियर हो गया आप दिग्री यहां थे अब अगर दरपन वाला के बारे में पूछेगा तब दरपन में कौन सा दर पन बाबु एक होता है और एक होता है पाच और कितना पचास को घटा दीजिए यहां देख लो साथ में पचास गया दस इधर हो गया आए गारा में पाच गया तिधर पाच और एक छे चे बज़े कर दस मिनेट आपको भर्टिकल मिरर में दिखाई देगा अभी नहीं बता है होडिजेंटल चलिएगा तो यहां सत 20-40 50 कितना 40 मिनट या तो मुदक चारीश मिनट एंसर हो गाज और या इसमें प्लसwood denos हो जाता है वन आवर आड्ञ हो जाता है तो 1250 या 14 तो यह दो में से को णीज़ाय दो आण्सर हो जाएगा तो हमारे तांतप्री घोडंडीन जो बार-बार कर रहे ते उनका समस्य इलियर हो गया तो या तो 1240 या 140 आगे इसको फिर करेंगे 12 से क्यों नहीं क्या लिखें 12 से अब है देख चारे बात में पूरा कोड़ा खतम हो जाएगा बीसंप संख्या मिनेटर तो दो नहीं बिशमसंघ्यां दो ना कहा रहे ना ही दो कहा जाता है मभायल में क्लूक्लेटर है नहीं काटव देने आपको आपका रीजिनिंग मजबूत करना है मच से कोई मतलब नहीं को समझना यहां पर आगे बरते हैं कोश्चन अभी आगे बरते थोरा सा मजाने वाला है आए इसमें छे बज़ कर 20 मिनेट हो रहे हैं तो वास्तिक समय क्या होगा यह आइना वाला कुश्चन है तो क्या करेंगे छे-बिस को किसे गटाएंगे 11 साथ से गटाएंगे क्योंकि फिर देखो होता क्या है बारा बज़ जो लिखते हैं ना बारा बज़े बेस्टाइमिंग तो इसी के बदले में हम यहां इसको 11 साथ लिख देते हैं बात तो बराबरे नहीं है और इसमें से छे-बीस को घटा दीजिए छे-बीस को घटा दीए तहने तो हो जागा चालिस बस समझे कि नहीं आए 11 में से छो घट नहीं तो है किलियर हुआ है हो हार होजेंटल अफरी जटा में लिए अब आपके थेलिए वाजेंटल दरायंगे तो हलें तो हो जाने तो चैसी हो जाए गाइगा पाने को पर खाट चाल रता थेना है ने को ने गट्त इल्टा के मारें गें तुमको रहा होता है यह होगे अ लुटा ना सब फूल्टा ठीक है आई यह हुआ उल्टा उल्टा में क्या होता है टंगड़ी ऊपर रहता है मुणि नीचे रहता है बस समझें आप पूल्टा में बस क्या होगा ना यह इधर इधर का बस इधर दिखाई देगा इसमें और कुछ ने होने वाला बस समझे कि नहीं तो फॉलटा पूलटा ने करें पहले उलटा दिये फिर उलटा ने को त्रंगड़ी ऊपर तो वह होरीजन्टल चला गया अपूलटा ने मतलब क्या पॉलट दिये नहीं करते हैं पॉलट बसमझ में आए कि नहीं तो फॉलट मने होड़ी होई इसमें भर्टिकल ठीक है आपका बहुत जहर है हम याद रखना बहुत जहर और चलते हैं और हमको मालूम है कि आप प्रैक्टिकल बात ज्यादा आच्छे तरीकर से समझते हैं अब हमको लगता है उल्टा-पूल्टा बहुत जेंटल भर्टिकल आपको थागरा समझ में आ गया होगा चलिए अगले कुश्चन को उला दीजिए अभी देखो यह हो गया उलट है नहीं हो गया गर्दा-गर्दा-गर्दा आप कंफ्यूज कर दिए आप यह लाइफ में प्रेक्टिकल चलोगे तभी समझ में आएगा कुछ बात अना जितना प्रेक्टिकल चला होगा वह उलट-पुलट समझ गया होगा तरी मतलब क्या नहीं कि आप खूस रही है खूस रहते वे मेरा को से समझ जाए बादमा की किसी भी चीज़ का आप यूज करें हमको को कोई लिक्कत नहीं चलोगा देखना अब जब वाटर इमेज की बात कर दे तो थोरा सा एक चीज़ देखना यहां पर कि दरपन के ऐसी स्थिति जो 36 तल के सामानांतर परियावस्था में रहती है परियावस्था मतलब सूतले रहती है बास समझी कि नहीं तो रखी गई अर्थात गरीम होता है क्या नहीं होता है इसलिए हमेशा इसमें दो टाइम बनता है ठीक है याद रखना हमेशा दो टाइम इसमें बनता है क्योंकि यह टाइम होता ही नहीं है ऐसा टाइम होता है क्या नीचे वाला बताओ जरा सकुई प्राइब लिखता है को तैसे मास्टर एक दम जोना प्रैक्टिकल बात बोल दिया चलिए सब किलियर है वह ठीक है आगे बढ़ते हैं आप समझ में आ रहा है ठीक है चलिए अब ध्यान देना यहां पित इसके में भी बेस टाइमिंग है क्या बेस टाइमिंग है देख लो बे पर अनबबे ठीक है आप लोग नहीं अठाव ठाव ठाव पढ़े होंगे तो भूल जाना सतरह तीस और सब्सक्राइब क्या है यह पहले समझे कि अगर कोश्चन मेरा तीन बजने वाला कोश्चन अगर दे दिया ठीक है जैसे इसी में तीन वजे वाला तीन बजना है इसको क्या करें 17.30 में से गटाव एक ओसंतरा सब्सक्राइब किसको तीन वजे को कितना तीन वुजे घाते नहीं तो 30 होगा भी आजब 17 में 3 छ नर गया जोड़ متलब क्या उता है 14ogen तहीnt क्या कछते हैं लोग क्या बारह तेरह 14 मतलब यह दो बच कर it and मिनिट और हम क्या बोले थे कि इसमें एक आवर और जोड दीजेगा तीन बज कर तीसे मिनिट अब जो भी आपके ऑप्सन में रहे इस दोनों में से उसको हम लोग क्या करेंगे एंसर करेंगे ठीक है क्योंकि फिर बता देते हैं कि कि किसी भी घरी में इस परकार का समय होता ही यहां ऐसा समय नहीं होता है इस लिए हम कर शकते इसलिए हम यह में समय सोक्किया जाता है यह सारे तीन बज रहा तो चलिए कुस्चन पर आते हैं अभी आ देखें 37 नबे का प्रयूबक करना चाहिए फिर प्राप्त समय में एक खंटा एक घंटा जोड़कर दो समय प्राप्त होता है ओप्सम्ंच में दोनों में से इक विकल्प दिया होगा आप उसको ठीक करें अब समय आ गया है दोनों होगा तो डोनों लिखा होगा वहां पर एक और दो सब्सक्राइब करने पर फोकस रखते हैं जल्दी में अभी हो जाए पंडी तो चावल उठा रहा है कि दूबी उठा रहा है कि गोबर उठा रहा है को सोनों नहीं करते हैं करते हैं सब्सक्राइब करते हैं इसके चक्र मत परो कि सब्सक्राइब करते हैं याद रखने न सिर्फ ठीक है मस्ती में परना है आप देखो कुछन क्या कर रहा है तो क्या करेंगे इसको 17-30 में से घटा देते हैं 27-30 में से 28 गटा दीजिए कि 17-30 में से 8-20 को क्या करता है घटा दीजिए कि तना हो होगा या तो दस-दस होगा यहीं दो में से कोई एंसर होगा तो जो आप्शन में देख रहे हैं नौदस मिल गया मार दीजी एंसर बात खतब कि पिले हुआ कि नहीं हाँ वाबू हम तनी तो बोलेंगा उसे ज्यादे तुम जहर हो जाओ और आगे बर गये कि एक घंटा क्यों एड करते हैं अब देख लो एक घंटा क्यों एड करते हैं इसी पर पंडित मार वो करेगा तुरत हम क्या बोले थे कि यहां पर देखो आठ बीस समझना यहां पर आठ बीस का टाइमिंग तो ऐसा यहां को दिखा लेकिन जहीं सहीं यह पानी में घुषता है तो पानी में यह समय ऐसा दिख रहा है हम ऐसा दिख रहा है तो ना तो यह नौदस है ना ही तो यह दस-दस है इसको ना तो नौद 12 1968 इसी दोनों में से कुछ क्योंकि पानी में कभी भी आप कवे होंगे अगर लख दालते हैं लखड़ी तो यह तो सो造 टीर्चा दिखाई देता है आल js आईНе करदनों। देखो पानु पीना नहीं प्यास लेट फिना नहीं लेकिन यहाँ पानी और यहां पर आशे से पानी में गूशा देरन तो याद रख थोड़ा सा तीर्चा दिखाय देता है जिसे कारण कि हम है एक्चौल समय नहीं बता पाते हैं तो यह करेंगा हमिसाथ दो लेकर चलिक या तो नोधश्या तस ठीक है जो एंसरा गॉसमें घंटा जोर दीचेगा या तो नौधश्या दस दस होगा सट्रह कहां से आया कर दो फिर कुछ सुनने का मने काम से को तरह कहां से यह दिक्कत है पर ध्यान दे को सनवा पे कि बया पतनी आ गई तो अगरा साली रोग कोन है बस उसको से अगा यह आपका ट्रीक है वाबू ट्रीक में कहां से लिए नहीं कुछ कह सकते हैं कि हम चांड जानते हैं कि परहाई कभी प्रेसर में नहीं होता है इसल attitude रोटे हैं कि सब्राई नहीं है किसी को किसी को दि Hmm नहीं रह तो कसी को दे चुक है आजայी कर्म कर कर चुक है तो दिल हाई नहीं तो बुरा दिल नहीं लोग लिजीए कैसे मेरी बात को इसे लिए पूरा हसी मिझा के साथ चलिए ठीक है मज़ा आजाया खतरना पढ़ने में मज़ा आना चाहिए है ना कॉमेडी के रिज्णिंग मत पढ़ने में पार्णाई मनि से वेचिंग भी से मनि से साथ बजे का समये रहीगा लें तियार रहिए गरदा मचा देना है चलो आप समझ आपका रिजल्ट हो जा यही मिले बहुत प्रतित होगा तो च्छेती से करेंगे सातरा इसमें से घटा दो लिख रहे हैं आपको लिखना भी नहीं चाहिए सातरा नहीं तो बारा बजेगा दो ही एंसर होने वाला तो देखो लो बारा है मार दिये कर द落़से कर साफोंनां जरा रहा जैसे कर ल sesi seconds सब गदेता का डिया लगते यह gel मेहिए कर दूल देखते हैं जक्रम कैसे दूल या ह्क नाले आगे और बाद होता चल चलो बात खाता है ना मतलब क्या कि जैसे कुष्चन आया एंसर आपको मिल गया रिजल्ट मिला नोकरी लो चल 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 करने से क्या आया छोड़ दो तो इस ठीक में आपको याद रखना चार चालीस वह रहा है अब देखो चार चालीस चार चालीस अब सत्रा तीस में से चार चार खटाएंगे नहीं घटे करते चार चार घटाने में हमको यहां पर दिकत होने वाला है इसलिए इसको किसे घटा हैं सत्रा नभे में से चार-ालिस घटा कितना होता है 1246 1345 मतलब 13 वजकर 50 मिनिट कहने का मतलब या तो 150 होगा या नहीं तो 250 होगा यही दूनों में से कोई मेरा एंसर है 150 या 250 तो हमारे पास में सब्सक्राइब को अपसे लिकान यहां तिए ऐसा आङए कि अएदर ठीन अब यहां बजिया कीकटना सत्रा शत्रासथ गया सथ गया तो अब या तो 10 35 होगा या तो 11 35 होगा दोनों में से कोई एक होगा 11 35 दिया हुआ है लगा दीजिए इस ठीखाए नेक्स्ट कोश्चन करो 9 15 हो रहा है तो इसको 17 30 में से घटा दीजिए 17 30 में से 9 15 को घटा दीजिए क्या देको 15 बचेगा 17 में से नो चला गया साथ और एक इतना या तो 8 15 या तो 9 15 बात खतम एकदम उरा देना है सोचना ही नहीं है आगला कोश्चन देखो अब आप लैपिंग है लेकिन नहीं यहीं तक रहने दीजिए आज इतना ही तक सीखिए मिरर वाटर और निस्सिस्टम है क्लियर हो गया मजा आया कि उरा दीजिए कुस्चन अभी तक इतना परहा है कि आपको लगता है पेंच लाना परेगा ज्यादा और हम लिखाए भी है ज्यादा कुछ भी नाहीं लिखाए दो ही तीन चीजिए लिखाए लूम जाया कि नहीं आया गर्दा उरा देना है आईसे हर चप्टर में ऐ कोछ लिखायें बस में इतना ना मुश्कुराते रहना मेरे अप जहाँ भी बैठे है हम चाहते है कि अगरर भर भी बटे तो मेरी क्लास के समय मुश्कुराते रहे ताकि कि आपको अगल वगल कोई देखे एक बार जरूर आपका मोबाइल को छाकने लिए आए आखिर किस ट थैंक्यू मिलते हैं अगले क्लास में